Very good morning to all. The degree में आपका स्वागत है। तो चलिए आज I C R G R F से रिलेटेड मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो लेट्स स्टार्ट. पहला हमारा क्वेश्चन है, national biodiversity board is located है। तो हमारा जो नेशनल बायोडाइवर्सिटी बोर्ड जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? इसमें पहला ऑप्शन दिया है A Hyderabad, B Kolkata, C New Delhi, D Chennai. तो जो हमारा है वो चेन्नई में नेशनल बायोडाइवर्सिटी बोर्ड जो है वो लोकेटेड है चेन्नई में। दूसरा क्वेश्चन है, national gene bank is established in nineteen nineteen six eight. तो जो हमारा नेशनल जीन बैंक जो डेवलप एस्टेब्लिश्ड हुआ था वो हमारा कहाँ हुआ था? तो ये है national bureau of plant growth regulator. तो ये जो है N B P G R जो है वो क्या है, एस्टेब्लिश्ड हुआ था एट, तो ये है national bureau of plant growth regulator. तो ये कहाँ पे है? ये दिल्ली में है। Global area under transgenic crop was in two thousand के टेन के सेंसस के द्वारा पूछ रहा है, जो ग्लोबल एरिया है अंडर ट्रांसजेनिक क्रॉप वाज, तो ये कितना है? तो ये पूछ रहा है कि, तो ये है 148 मिलियन हेक्टेयर्स है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है हमारा, maximum hybrids are developed in which crop. जो सबसे ज़्यादा जो हाइब्रिड तैयार किया गया वही किस क्रॉप का तैयार किया गया है? तो ये जो है मैज का, मैज का बहुत सारा वैरायटी है। तो सबसे ज़्यादा अगर हाइब्रिड क्रॉप किसी का तैयार किया गया होता है मक्का का। फाइव नंबर हमारा क्वेश्चन है, which one in man made cereals. तो वो कौन सा जो है मैन मेड सीरियल्स है, मानव द्वारा बनाया गया अनाज है, यह हमारा क्वेश्चन है। तो जो है हमारा जो मैज है वो क्या है, मानव द्वारा बनाया हुआ अनाज है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, which one is a not nitrogen fixing fixing bacteria. वो कौन ऐसा जो बैक्टीरिया जो नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करता है? पहला ऑप्शन है बेसिलस, दूसरा है एजेटोबैक्टर, हमारा सी है एजोस्पेरिलियम, और डी है राइजोबियम। तो हमारा जो बेसिलस है वो क्या है, बेसिलस क्या है, एक लैक्टोबैसिलस होता है जो ये कर्ड मिल्क से कर्ड बनाने में जो बैक्टीरिया यूज होती है वो क्या है, लैक्टोबैसिलस। तो बेसिलस नहीं होगा इसमें, बाकी एजोटोबैक्टर, एस्पेरिलियम, राइजोबियम ये सब क्या है, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है। बेसिलस जो है वो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया नहीं है। सेवन नंबर हमारा क्वेश्चन है कि the site of protein synthesis है। तो प्रोटीन सिंथेसिस का जो साइट होता है वो हमारा कहाँ है? तो ribosome is the protein synthesis site. Eight number हमारा क्वेश्चन है, the sugar cane inflorescence is known है। तो शुगर केन का जो इन्फ्लोरेसेंस होता है इसको क्या बोलते हैं? तो इसको एरो बोलते हैं।
तो हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। ये तो डी नंबर क्वेश्चन जो है, डी नंबर जो ऑप्शन है वो हमारा आंसर हो जाएगा। Nine number question, most common nitrogenous fertilizer in India, तो जो हमारा मोस्ट नाइट्रोजन फर्टिलाइजर क्या है वो हमारा यूरिया है। Statistical design suited for bi directional fertility, तो बाई डायरेक्शनल फर्टिलिटी में जो हम लोग स्टैटिस्टिकल डिजाइन जो शो करते हैं, स्वीटेड करते हैं, वो कि उसको उसको कौन सा डायग्राम में हम लोग स्वीटेड करते हैं उसको, डायरेक्शनल फर्टिलाइजर में, बाई बाई डायरेक्शनल फर्टिलाइजर में, तो ये हो जाएगा हमारा L S D. Least significant diagram, least significant diagram क्या होता है? Statistical design suited for bi directional fertility. Eleven number question है, gas responsible for ozone depletion is, तो वो कौन सा गैस है जो ओजोन डिप्लेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है? तो सी एफ सी है, chlorofluorocarbon. Twelve number question है, the permanent property of soil is, तो the permanent property of soil जो होता है वो किसका होता है? टेक्सचर, स्ट्रक्चर, एग्रीगेशन और पीएच। तो स्ट्रक्चर जो होता है क्या है, एक परमानेंट प्रॉपर्टी ऑफ सॉइल का है। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, net cultivated area in the country, तो हमारा जो अभी भारत में जो जितना खेती होता है, नेट कल्टिवेटेड जितना भी कल्टिवेटेड होता है वो कितना मिलियन हेक्टेयर होता है? तो ये जो हमारा one eighty eight million, one hundred twenty one million hectare, one forty million hectare, one eighty eight million million hectare और three eight twenty eight million hectare. तो क्या है हमारा टोटल जो ज्योग्राफिकल एरिया है, कल्टिवेटेड एरिया, वो हमारा हो जाएगा आपको 140 मिलियन हेक्टेयर जो नेट कल्टिवेटेड एरिया है जिस पे हम लोग कल्टिवेटेड करते हैं। और टोटल ज्योग्राफिकल एरिया कितना है, 328 मिलियन हेक्टेयर्स। तो बी ऑप्शन इसका होगा correct. Growing of plants in water is called, जो प्लांट को हम लोग वाटर में ग्रो करवाते हैं उसको क्या बोलते हैं? तो उसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोपोनिक्स। हाइड्रो मतलब क्या होता है, वा, वाटर होता है, पोनिक्स मीन्स कल्टिवेशन, ग्रोइंग जहाँ पे ग्रो करवाते हैं। ओलेरिकल्चर रेफर्स टू कल्टिवेशन ऑफ, तो ओलेरिकल्चर जो होता है कल्टिवेशन ऑफ, तो उसका संबंध है वेजिटेबल से। तो study of olericulture is known as, मतलब जिसमें हम लोग वेजिटेबल पढ़ते हैं, study of vegetables is known as olericulture. तो चलिए सिक्सटी नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which kind of fertilizer is not produced in India, तो भारत में वो कौन सा फर्टिलाइजर है जो प्रोड्यूस नहीं होता है? फास्फोरस फर्टिलाइजर या पोटेशियम फर्टिलाइजर या नाइट्रोजन फर्टिलाइजर या कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर। तो भारत में जो है हमारा वो पोटेशियम फर्टिलाइजर जो है वो प्रोड्यूस नहीं होता है, इसको हम लोग बाहर से दूसरे कंट्री से एक्सपोर्ट करके इंडिया में लाते हैं। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है, high yielding dwarf variety of wheat we are developed by, तो हाई यील्डिंग जो ड्वार्फ वैरायटी होता है जो वीट का जो डेवलप है तो किसके द्वारा डेवलप किया गया था? तो इसमें जो हमारा है बोरलॉग के द्वारा। बोरलॉग जो थे वो क्या थे, वर्ल्ड में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं और इंडिया में स्वामीनाथन कहते हैं। जो बोरलॉग थे वो क्या थे? Wheat high yielding dwarf variety of wheat were developed by the Borlaug. Eighteen number question है, ratooning is associated with the cultivation of. तो राटूनिंग जो होता है वो किससे एसोसिएटेड है, किसके कल्टीवेशन से एसोसिएटेड है? तो ये जो है शुगर केन से, शुगर केन कल्टीवेशन से एसोसिएटेड है। Ratooning is association with sugar cane. इसमें क्या होता है कि जैसे कि शुगर केन जब हार्वेस्ट करते हैं उसके बाद से फिर वहाँ पे क्या होता है कि उसको फिर खेत दोबारा सीड सोइंग की कोई ज़रूरत नहीं होती है, फिर वहाँ से वो उसका रूट से ही दूसरा शुगर केन निकलना शुरू हो जाता है और ये थ्री फोर टाइम्स होता है ये। नाइनटीन क्वेश्चन है, drip irrigation is recommended for the drip irrigation जो होता है वो रिकमेंडेड फॉर किसके लिए होता है? ड्रिप इरिगेशन। तो ड्रिप इरिगेशन फ्रूट क्रॉप्स के लिए होता है, जितने भी फ्रूट का यूज हम लोग करते हैं तो वहाँ पे ड्रिप इरिगेशन का हम लोग अप्लाई करते हैं। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, which of the following vegetable does not belong to Solanaceous group. तो ऐसा कौन सा वेजिटेबल है जो सोलेनेसियस ग्रुप से बिलोंग नहीं करता है? जैसे टोमाटो हो गया, पोटैटो हो गया, ब्रिंजल हो गया, चिली हो गया, तो ये तीनों क्या है, सब सोलेनेसियस है। तो इसमें अगर हम लोग लेडी फिंगर्स को देखेंगे, भिंडी जिसको बोलते हैं, तो वो क्या है, हमारे सोलेनेसियस ग्रुप से बिलोंग नहीं करता है। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, study of soil in relation to highest higher plant is called. The study of soil in relation to higher plant is called. तो इसमें क्या कहते हैं, जब हम लोग स्टडी करते हैं प्लांट को तो एडेफोलॉजी होता है। एडेफोलॉजी क्या होता है, study of soil in relation to higher plants is called edaphology. ये ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, international research institute dealing with tuber crop is. तो जो हमारा international research institute dealing with tuber crop is, तो वो किसका करता है ट्यूबर क्रॉप? तो ये हमारा क्वेश्चन आ जाएगा आपको CIAT, central institute for, इसको हम लोग देखेंगे थोड़ा। तो सी आई ए टी होता है the international centre for tropical agriculture. तो ये क्या है, international research institute dealing with tuber crop is C CIAT. तो ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, the only mineral constituent of chlorophyll molecule is. तो क्या होता है, the only mineral constituent of chlorophyll molecule is. तो क्लोरोफिल मोलेक्यूल क्या है, ओनली मिनरल्स कॉन्स्टिट्यूएंट के फॉर्म है। तो इसको हम लोग देखेंगे तो मैग्नीशियम जो क्या है, the only minerals constituent of chlorophyll molecule. तो ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन में को तरफ बढ़ेंगे हम लोग। The origin place of soybean is. तो सोयाबीन का जो ओरिजिन प्लेसेस है वो कहाँ पे है? तो China is the origin place of soybean. Twenty five number question की तरफ हम लोग है, the endosperm of common breed wheat has chromosome number two two N is equal to कितना होता है? The endosperm of common breed wheat has chromosome number two N. तो two N is equal to सिक्सटी थ्री होता है। The real value of seed is calculated by, तो रियल वैल्यू जो होता है सीड का वो कैलकुलेटेड बाय, तो उसके लिए क्या फार्मूला होता है? Calculate the real value of seed is calculated by, तो यह होता है purity percentage into germination percentage by hundred, तो this is called real value of seed, तो इसका बी ऑप्शन होगा। हमारा ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, dwarfing gene in wheat crop is, तो ड्वार्फिंग जीन जो गेहूँ में होता है ड्वार्फिंग जीन, तो वो क्या है? तो वो है डी जी यू जीन। तो हम लोग ट्वेंटी सेवन का क्वेश्चन को हम लोग डी जी वी, ये, ये एक्चुअली पैडी का है और टी साइटोप्लाज्म है और नोरिन टेन है और टिप्ट ट्वेंटी थ्री ए है। तो dwarfing gene in wheat crop is Norin ten, तो इसका डी ऑप्शन, सी ऑप्शन होगा, Norin ten is the dwarfing gene in wheat crop. Twenty eight number question है, nitrification is a process associated with conversion of ammonia into nitrate. तो इस क्वेश्चन को हम लोग अगर बात करेंगे तो क्या होता है, अमोनिया टू नाइट्रेट, और ये प्रीवियसली क्वेश्चन पेपर में सॉल्व किए थे इसको, तो ये लोग हम लोग अच्छे से जानते हैं, तो इसका बी ऑप्शन होगा। Nine twenty nine number question है, Favre Sabre is a variety of, तो फाब्र साब्र है वो किसका वैरायटी है? तो टोमाटो का एक वैरायटी है फाब्र साब्र। तो P P V and F R authority is located है, तो पी पी वी और एफ आर जो है वो अथॉरिटी लोकेटेड है, तो वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। तो ये हमारा आज का कंपाइलेशन रहा क्वेश्चन कंपाइलेशन का, जो कि General Agriculture से रिलेटेड है, और इसमें क्या है सब मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन थे। तो मुझे विश्वास है कि आप लोग को ज़रूर इससे प्रॉफिट फ़ायदा होगा और मुझे भी फ़ायदा होगा। ये क्वेश्चन सॉल्व करते समय मैंने भी बहुत सारी चीज़ों को अध्ययन किया, उसके बाद सॉल्व किया, तो मुझे भी लाभ प्राप्त हो रही है और उम्मीद है आपको भी लाभ प्राप्त होंगे। So thank you, God bless you.